साथियों, कौरोना के इस संकटकाल ने दुनिया के सोचने, समझने, कामकाच करने, खाने पीने, सब के तोर तरीके पुरी तरह से बदल दिये हैं। और जिस प्रकार से आपने सेवा कियों, और सेवा का समाज जीवन पे बड़ा प्रभाव होता है। मैं बच्पन में सुना करता था, कि एक सोनार, उसको छोटा मोटा अपने घर में, सोनार के नाते वो अपने घर में काम करते थे। और कुछ परिवारों के लिए सोने की चीजे बनाना वगेर अपना चलता था। लेकिन उस महाश्य की एक आदत थी। वे बाजार से दातुन खरीतते थे। सुबह में हम पहले की जमाने में आज ब्रश उप जो करते पहले दातुन करते थे। और वो अस्पताल में जा करके वो जो मरीज होता था। उसके जो रिस्तेदार होते थे उतनी संख्या गिन करके हर दीन शाम को उनको दातुन दे करके आते थे। यही काम करते थे और दिन भर अपना सोनार का काम करते थे आप हरान हो जाएंगे एक सोनार के रूप में अपने काम के साथ ये दातुन लोकों को मदद करने का उन्होंने छोटा सा अपने आदत बना थी उस पूरे इलाके मुझ की इतनी छबी थी उनके सेवाभाव की इतनी च करवाएंगे याने करते थे वो सेवा लेकिने अपने आप उनकी एक विश्वस्त लेता बनी थी उनके अपने के सोने के काम को हर परिवार के वो विश्वस्त वक्ति बन चुके थे याने हमारा समाज ऐसा है सेवा भाव को सिरफ कुछ पाया कुछ मिला उतने से नहीं उससे भी बहुत अधिक भाव से देखता है और जो सेवा लेता है वो भी मन में ठान लेता है कि जब मौका मिलेगा वो भी किसी की मदद करेगा ये चक्र चलता रहता है और यही तो समाज को प्रिणा देता है आपने सुना होगा, 100 साल पहले ऐसी ही बायानक महामारी हुई थी, अब 100 साल के बाद यह हुई है, और कहते हैं कि तब भारत में इतनी जनसेंग्या नहीं थी, कम लोग थे, लेकिन उस समय भी उस महामारी में दुनिया में जो सबसे ज़्यादा लोग मर गए, उनमें से हमारा हिंदुस्तान भी था, करोड़ों लोग मर गए थे, और इसलिए जब इस बार महामरी आई ही, तो सारे दुनिया भारत का नाम लेते ही उनको डर लगता था, उनको लगता था भाई, सो साल पहले बारत के कारण इतनी बड़ी बरबादी हुई थी, बारत में इतने लोग मर गए थे, और आज भारत की इतनी आबादी है, इतनी चुनोतियां है, बड़े-बड़े एक्सपर्ट ये कह रहे थे, और भारत पर सवाल खड़ा करने लगे थे, कि इस बार भी हारत बिगड़ जाएगा, लेकिन क्या स्थिती बने, आपने देखा होगा, 23-24 करोड की आबादी वाले हमारा उत्तरप्रदेश, और उसके लिए तो लोगों को धेर सारी शंका कुशंकाय भी थी, ये कैसे बचेगा, कोई कहता था कि यूपी में गरीब बहुत है, यहां बाहर काम करने आगये समीक, कामगार साथी बहुत है, वो दो गज की दूरी का पानन कैसे कर पाएंगे, वो कोरोना से नहीं तो भूग से मर जाएंगे, लेकिन आपके सैयोग ने, उत्तरप्रदेश के लोगों के परिश्रम ने, पराक्रम ने सारी आशंका को द्वस्त कर दिया, साथियों, ब्राजिल जैसे बड़े देश में, जिसकी आबादी करीब 24 करोड है, वहाँ यह उत्तरप्रदेश जितना ही बड़ा है, वहाँ करोणा से 65,000 से ज्यादा लोगों की दुखत मृत्य हुई है, 65,000, लेकिन उतनी ही आबादी वाले हमारे यूपी में करीब करीब 800 लोगों की मृत्यू करोणा से हुई है, यानि यूपी में करोणा से हजारों जिन्दगियां, जिसकी मरने की संभावना दिखाई जाती थी, उसको बचाई गई है, बचा लिया गया है, आस्तिती ये हैं कि उत्तर प्रदेश्ट ने न सिर्फ संकरमन की गति को काबू में किया हुआ है, बलकि जिने कोरोणा हुआ है, वो भी तेजी से रीकवर हो रहे हैं, ठीक हो रहे हैं। और इसकी बहुत बड़ी बज़र आप जैसे अनेक महनभोव की जागरूपता, सेवाभाव, सक्रियता, आप जैसे सामाजिक, धार्मिक और परवकारी संगठनों का ये जो सेवाभाव है, आपका ये जो संकल्प है, आपके संस्कार है, जिसने इस कठीन समय से, कठीन से कठीन दोर में, समाज के हर व्यक्ति को कोरोणा के खिलाब लड़ाई लड़ने की ताकत दी है, बहुत बड़ी मदद की है।